हेलो स्टूडेंट, स्वागत है आपका अपने YouTube channel Rsguru Academy पर। एक बार फिर हम आपके लिए जनरल साइंस की नई क्लास लेकर आ गए हैं। तो क्वेश्चन हमारे पास, एनालिडा ग्रुप में मुख्यतः कौन कौन से जंतु आते हैं? तो कौन से आते हैं? जोंक और केचुआ एनालिडा ग्रुप के मुख्य जंतु है। नेक्स्ट है हमारे पास ऑर्थोपोडा ग्रुप में मुख्यतः कौन कौन से जंतु आते हैं? तो इसके अंदर आता है तिलचिट्टा, मच्छर, खटमल, मक्खी आदि। आगे देखते हैं, मोलेस्का ग्रुप के अंतर्गत मुख्यतः कौन कौन से जंतु या फिर कीट आते हैं? तो कौन से आते हैं? घोंघा या फिर सीपी आते हैं। नेक्स्ट है, इकाइनोडर्मेटा संघ के अंतर्गत मुख्यतः कौन कौन से जंतु आते हैं? तो कौन से आते हैं? तारा मछली आती है इसके अंदर और ब्रिटल स्टार आती है। आगे देखते हैं, मनुष्य का पाचन क्रिया का आरंभ कहाँ से होता है? तो मुख से प्रारंभ हो जाती है मनुष्य की पाचन क्रिया। नेक्स्ट है, शिराएं द्वारा कौन सा रक्त प्रवाहित होता है? तो शिराएं के द्वारा अशुद्ध रक्त प्रवाहित होता है हमारा। नेक्स्ट है, धमनी द्वारा कौन सा रक्त प्रवाहित होता है? तो धमनियों धमनियों के द्वारा शुद्ध रक्त प्रवाहित होता है और शिराओं के द्वारा अशुद्ध रक्त प्रवाहित होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा विटामिन जल में घुलनशील है? तो विटामिन बी और विटामिन सी जल में घुल जाते हैं। नेक्स्ट है, सोडियम का कार्य क्या है? तो इसका कार्य है, यह रक्त दाब नियंत्रित करने में सहायक होता है तथा जल का संतुलन बनाए रखता है। नेक्स्ट देखते हैं, पोटेशियम का क्या कार्य होता है हमारे शरीर में? यह हृदय की धड़कन और नाड़ी संस्थान के कार्यों को संचालित करता है। नेक्स्ट देखते हैं, ग्लूकोज बिना ऑक्सीजन की उपस्थिति में मांसपेशियों में प्रतिक्रिया कर कर क्या बनाता है? तो ग्लूकोज ऑक्सीजन की उपस्थिति में मांसपेशियों से क्रिया करके लैक्टिकम बनाता है। नेक्स्ट हमारे पास, ग्लूकोज बिना ऑक्सीजन की उपस्थिति में बैक्टीरिया या फिर यीस्ट से प्रक्रिया कर कर क्या बनाता है? यह इथाइल अल्कोहल बनाता है। आगे देखते हैं, ऑक्सीजन की उपस्थिति में ग्लूकोज की प्रतिक्रिया होती है तो क्या बनता है? तो कार्बन डाइऑक्साइड और जल का निर्माण होता है। यदि ऑक्सीजन की उपस्थिति में ग्लूकोज की प्रक्रिया कराएंगे तो कार्बन डाइऑक्साइड और जल बनेगा। नेक्स्ट है, एनालिडा में उत्सर्जन के उसके किस उत्सर्जी अंग द्वारा होता है? एनालिडा में उत्सर्जन उसके किस उत्सर्जी अंग द्वारा होता है? तो नेफ्रिडिया के द्वारा होता है। आगे देखते हैं, मूत्र का पीएच मान क्या होता है? हमारे यूरिन का पीएच मान सिक्स होता है। नेक्स्ट है, बहिस्रावी और अंतःस्रावी दोनों प्रकार की किस प्रकार की ग्रंथियां होती है? किस जगह होती है? यह अग्नाशय में होती है। बहिस्रावी और अंतःस्रावी दोनों प्रकार की ग्रंथियां अग्नाशय में पाई जाती है। नेक्स्ट है, पीयूष ग्रंथि या फिर पिट्यूटरी ग्रंथि को किस अन्य नाम से जाना जाता है? इसको मास्टर ग्रंथि के नाम से भी जाना जाता है। इसके तीन नाम है, मास्टर ग्रंथि, पीयूष ग्रंथि और पिट्यूटरी ग्रंथि। आगे देखते हैं, स्प्रिंग को अपनी सामान्य लंबाई पर वापस लौटने के लिए लगने वाला बल क्या कहलाता है? यह प्रत्यानयन बल कहलाता है। जब स्प्रिंग को हम खींचते हैं वह सामान्यतः अपनी अवस्था में आता है। इस क्रिया को हम क्या कहते हैं? प्रत्यानयन बल।
नेक्स्ट देखते हैं, पौधों के लिए सबसे अच्छा उर्वरक कौन सा है? तो कंपोस्ट खाद पौधों के लिए सबसे अच्छा उर्वरक है। नेक्स्ट देखते हैं, पेट्रोलियम किस प्रकार की चट्टानों में पाया जाता है? पेट्रोलियम मुख्यतः अवसादी चट्टानों में पाया जाता है। आगे देखते हैं, गुब्बारों को उड़ाने के लिए काम में लाई जाने वाली गैस कौन सी है? गुब्बारे में हम हल्की गैस भरते हैं और हीलियम बहुत हल्की गैस है, इसलिए गुब्बारा आसानी से उड़ जाता है। आगे देखते हैं, डीडीटी का उपयोग किस रूप में किया जाता है? डीडीटी का उपयोग कीटनाशी के रूप में प्रयोग किया जाता है। यह खेतों में प्रयोग किया जाता है तथा रासायनिक दवाइयों में इसे बनाने में इसका प्रयोग किया जाता है। नेक्स्ट है, इथेनॉल में अत्यधिक सेवन से कौन सा अंग प्रभावित होता है? कौन सा होता है? यकृत हमारा प्रभावित होता है यदि हम अत्यधिक मात्रा में इथेनॉल का सेवन करते हैं। नेक्स्ट है, सभी अम्लों में अनिवार्य रूप से पाए जाने वाला पदार्थ क्या है? तो हाइड्रोजन सभी अम्लों में पाया जाता है, यह एक कॉमन है। नेक्स्ट देखते हैं, आग लगने तथा फैलने की सबसे कम संभावना किस वस्त्र से होती है? तो सूती वस्त्र में सबसे कम संभावना होती है आग लगने की। नेक्स्ट देखते हैं, लोहे का सबसे महत्वपूर्ण स्रोत कौन सा है? कौन सा है? हरी सब्जियां। हरी सब्जियों में भरपूर आयरन होता है, इसलिए हमें हरी सब्जियां ही ज़्यादा खानी चाहिए। नेक्स्ट देखते हैं, गैलोसिन को किसके साथ मिश्रण करके गैसोहोल बनाया जाता है? इथाइल एल्कोहल के साथ गैलोसिन का मिश्रण करके क्या बनाया जाता है? गैसोहोल बनाया जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, तत्कालिक ऊर्जा या शक्ति के लिए धावकों को कौन सा पदार्थ दिया जाता है? धावकों को ग्लूकोज दिया जाता है। किसी भी खिलाड़ी को ग्लूकोज दिया जाता है इंस्टेंट एनर्जी के लिए। आगे देखते हैं, मानव जाति के लिए ओजोन परत क्यों महत्वपूर्ण है? क्यों है? क्योंकि यह पराबैंगनी किरणों को रोकने के लिए एक रक्षा आवरण बनाती है, हम सभी जानते हैं। आगे देखते हैं, आंतज्वर यानी कि टाइफॉइड के लिए सामान्यतः उपयोग की जाने वाली औषधि कौन सी है? इसका नाम है क्लोरोमाइसिटीन। क्या है? क्लोरोमाइसिटीन। आगे देखते हैं, गैस की लौ की सबसे गर्म हिस्से को क्या कहते हैं? इसको बोलते हैं हम ज्योतिहीन क्षेत्र। आगे देखते हैं, सोने का शुद्ध रूप कितने कैरेट का होता है? हम सभी जानते हैं 24 कैरेट का सोना बिल्कुल शुद्ध होता है। आगे देखते हैं, सिनेबार किसका अयस्क है? सिनेबार पारे का अयस्क है, जिसका रासायनिक संकेत है एच जी। ठीक है, आगे देखते हैं, शरीर के ताप का नियंत्रण किसके द्वारा होता है? किसके द्वारा होता है शरीर के ताप का नियंत्रण? हाइपोथैलेमस के द्वारा शरीर के ताप का नियंत्रण होता है। आगे देखते हैं, लाल अस्थि मज्जा में किसका निर्माण होता है? लाल अस्थि मज्जा में लाल रक्त कणिकाओं का निर्माण होता है। आगे है हमारा, कशेरुक दंड में कितनी हड्डियां होती है? कशेरुक दंड में 33 यानी कि 33 हड्डियां होती है। आगे हमारे पास बीसीजी का पूरा नाम क्या है? बीसीजी का नाम है पूरा बेसिलस कैलमेट यूरिन। नेक्स्ट है हमारे पास एथलीट फुट नामक रोग किससे होती है? यह कवक के द्वारा होती है। आगे देखते हैं दमा यानी कि अस्थमा नामक रोग किससे होता है? यह भी कवक के द्वारा ही होता है। आगे हमारे पास फाइलेरिया नामक रोग किस कारण से होता है? यह कृमि के कारण होता है। आगे देखते हैं फाइलेरिया नामक रोग किस कारण से होता है? किससे होता है? कृमि यानी कि वर्म के कारण होता है। नेक्स्ट है, जब एक वस्तु की गतिज ऊर्जा दोगुनी की जाती है तो उसकी गतिज ऊर्जा होगी तो वह उसकी गतिज ऊर्जा चौगुनी बढ़ जाती है। जब दो गुना करेंगे तो चार होएगी और चार करेंगे तो आठ गुना हो जाएगी। जब किसी गतिज वस्तु की हम ऊर्जा बढ़ाते हैं, गतिज पिंड की ऊर्जा हम बढ़ाते हैं। आगे देखते हैं, सूत्र कणिका को अन्य नाम से भी जाना जाता है, वह नाम क्या है? माइटोकॉन्ड्रिया है। माइटोकॉन्ड्रिया को क्या बोलते हैं हिंदी में? सूत्र कणिका। आगे हमारे पास वट वृक्ष पादपों के किस वर्ग में आता है? यह आवर्त बीजी में आता है। आगे देखते हैं, लाइकेन दो जीवधारियों का सहजीवी साहचर्य समझा जाता है। वो दो जीव कौन कौन से हैं? वह है शैवाल और दूसरा है कवक। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, आमतौर पर संश्लेषित वृद्धि माध्यम और बेकरी में काम लाए जाने वाला एगार किससे प्राप्त होता है? यह शैवाल से प्राप्त होता है। आगे देखते हैं, एवोगाड्रो संख्या का मान क्या होता है? कई बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है, कई सारे पेपर में पूछा जाता है। तो इसका मान है six point zero two three into ten के power twenty three. Next question देखते हैं, दाब बढ़ाने पर एक तरल का क्वथनांक घटता है या फिर बढ़ता है? तो यहाँ पर बढ़ता है दाब घटाने पर तरल का क्वथनांक। आगे देखते हैं, मानव रक्त में ऑक्सीजन का परिवहन करता है, कौन करता है? लाल रक्त कणिका के द्वारा मानव के शरीर में ऑक्सीजन का परिवहन होता है। आगे देखते हैं, वसा में घुलनशील विटामिन कौन कौन सी है? Vitamin A, vitamin D, vitamin E और विटामिन के है जो वसा में घुल जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारे पास, ध्वनि की चाल कितनी है? तो ध्वनि की चाल 760 मील प्रति घंटा की होती है। आगे देखते हैं, एल्यूमिनियम का प्रमुख अयस्क क्या है? हम सभी को पता है एल्यूमिनियम का प्रमुख अयस्क बॉक्साइट है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, प्राकृतिक मोम और लाख प्राप्त किए जाते हैं, कैसे किए जाते हैं? कीड़ों के स्राव के रूप में यह प्राप्त किए जाते हैं। क्वेश्चन देखते हैं, कार बैटरी में इस्तेमाल किया जाता है कौन सा, क्या इस्तेमाल किया जाता है? सल्फ्यूरिक अम्ल का प्रयोग किया जाता है रासायनिक बैटरियों में। आगे देखते हैं, हमारे शरीर में आधारी उपापचय को नियंत्रित करने वाला हार्मोन निकलता है, किसके द्वारा निकलता है? यह अबटू ग्रंथि के द्वारा निकलता है। आगे देखते हैं, बिजली के बल्ब का फिलामेंट किस चीज़ से बना होता है? टंगस्टन का बना होता है, हम सभी जानते हैं। आगे देखते हैं, मानव नेत्र पर बना प्रतिबिंब कैसा होता है? यह वास्तविक होता है और उल्टा होता है। आगे देखते हैं, पृथ्वी पर कुल जल में मीठे पानी का भंडार कितना है? केवल दो दशमलव पाँच प्रतिशत के लगभग है। दूध की शुद्धता किसके द्वारा मापी जाती है? लैक्टोमीटर के द्वारा मापी जाती है। दूध में कितना पानी है और कितनी वसा है। क्वेश्चन है हमारे पास, ध्वनि के शोरगुल का मापन होता है किसके द्वारा होता है? ध्वनि के शोरगुल का मापन डेसिबल में होता है। आगे है हमारे पास, बायोगैस में मुख्यतः क्या क्या होता है? बायोगैस में मुख्य मीथेन होती है, यानी कि सी एच फोर। क्वेश्चन है हमारे पास, माइक्रोफोन का आविष्कार किसने किया? माइक्रोफोन का आविष्कार ग्राहम बेल ने किया है। आगे देखते हैं, मधुमेह रोग होता है किसके द्वारा होता है? इंसुलिन के अभाव के कारण होता है शुगर। नेक्स्ट देखते हैं, स्कर्वी रोग होता है विटामिन सी की कमी के कारण स्कर्वी रोग होता है। धन्यवाद। यदि आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और यदि आपके मन में कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में मेंशन कर सकते हैं।